देवा श्री गणेश देवा श्री गणेश देवा श्री गणेश।
नमस्कार दोस्तों, मैं Ramchandra Singh Bajya आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज है 8 अप्रैल। देखिए 7 अप्रैल को मार्केट खुला और सेंसेक्स में रिकॉर्ड 8.97% की, निफ्टी 50 में 8.76% की और BankNifty में लगभग 10.5% की बढ़त देखने को मिली। यानी इतनी बढ़त लेकर जो है 7 अप्रैल को मार्केट जो है क्लोज हुआ। अब देखिए आज 8 अप्रैल को भी जब मार्केट खुला तो शुरुआत के अंदर जो है फिर से तेजी देखने को मिली, लेकिन वो तेजी जो है सस्टेन नहीं हो पाई, यानी जो है स्थायी नहीं हो पाई। वापस से जो है मार्केट में उस जो हाई जो लेवल थे निफ्टी 50 का, देखिए निफ्टी 50 एक बार जो है 9000 से क्रॉस कर गया, नौ हज़ार सौ के लगभग गया। उसके बाद में वापस से जो है अभी देखिए समय हो गया लगभग दोपहर के एक बज के पंद्रह मिनट के लगभग, तो निफ्टी 50 भी जो है वापस से जो है आठ हज़ार आठ सौ के लगभग आ गया है। सेंसेक्स भी जो है देखिए इकतीस हज़ार के लेवल्स के ऊपर जाकर वापस से तीस हज़ार के लेवल पे आ गया है। BankNifty भी जो है बीस हज़ार के लेवल के ऊपर जाके वापस से उन्नीस हज़ार के लेवल्स पे आ गया है। तो देखिए मार्केट के अंदर जो है पिछले दो दिन से तेजी मार्केट ने, देखिए 7 अप्रैल को जो तेजी बहुत शानदार तेजी दिखाई, लेकिन जब आज जो है 8 अप्रैल को मार्केट खुला तो तेजी दिखाई दी, लेकिन वो तेजी जो है सस्टेन नहीं रह, रह सकी, यानी स्टेबल जो है नहीं रह सकी और मार्केट के अंदर वापस से जो गिरावट देखने को मिली। देखिए 7 अप्रैल को जो तेजी आई थी यानी कल, वो इसलिए आई थी कि जो ग्लोबल जो मार्केट्स थे, विदेशी जो बाजार थे, उनके अंदर जो है शानदार रिकवरी देखने को मिली थी और वहीं से जो है हमारे घरेलू जो बाजार है उनको भी जो है एक मजबूती देखने जो है मजबूती मिली और जो है चारों तरफ जो है खरीदारी का माहौल बना हुआ था कल। इसके लिए इसी की वजह से जो है मार्केट में कल जो है काफी शानदार जो है तेजी देखने को मिली। और देखिए बैंकिंग सेक्टर के अंदर जो है सबसे ज्यादा तेजी देखने को मिली। और आप ये भी ध्यान दें कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर उन्हीं स्टॉक्स के अंदर सबसे ज्यादा तेजी देखने को मिली जिनका कासा रेशियो, देखिए कासा रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने जो है क्वार्टर रिजल्ट देख ली, सब कुछ देख ली, लेकिन कासा रेशियो यानी करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट का रेशियो होता है कि अब जिस बैंक का कासा रेशियो 40% से ज्यादा है, कहने का मतलब यह है कासा का मतलब कि कासा करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट के पास में जो पूंजी बैंक के पास में आती है उसे कासा रेशियो बोलते हैं। आप सबको मालूम है कि करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट के ऊपर जो है बैंक बहुत कम ब्याज जो है ग्राहकों को देता है। अब देखिए कम ब्याज के ऊपर जो है बैंक को पैसा मिल गया, बैंक उसी पैसे को जो है मार्केट के अंदर लोन बांटता है और उसके ऊपर हाई जो है ब्याज लेता है, तो बैंक को जो है काफी अच्छा जो है मुनाफा हो जाता है उसके ऊपर। तो जैसे मान लीजिए H D F C bank है, कोटक महिंद्रा बैंक है, एक्सिस बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है, इंडस इंडिया बैंक है, यानी जो प्राइवेट सेक्टर के जो मजबूत बैंक है जिनका कासा रेशियो बहुत अच्छा है, उन बैंकों के अंदर भयंकर जो है तेजी देखने को मिली कल। लेकिन आज जो है उसको सस्टेन नहीं कर पाए और वापस से जो है शुरुआत में फिर आज जो है रैली देखने को मिली तेजी, फिर वापस से जो है गिरावट देखने को मिली। देखिए मार्केट के अंदर अभी जो है ये जो तेजी है इसको हम स्टेबल नहीं कह सकते, क्योंकि आने वाले समय के अंदर ये जो कोरोना जो प्रभाव है उसका हमारे देश के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा, विदेशी जो बाजार है उनका क्या रुख होगा, ये सारी चीज़ें जो बाजार की दिशा तय करेंगी। तो अभी जो है आप मार्केट के अंदर पैसा अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो थोड़ा सा जो है वेट करिए और वॉच करिए, और अगर इन्वेस्ट कर भी रहे हैं तो स्मॉल क्वांटिटीज में करिए। जब जब भयंकर गिरावट आती है तो उस गिरावट के अंदर जो है आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करते रहिए। अब बात करते हैं देखिए निफ्टी की। निफ्टी का जो एक लेवल है, देखिए 8300 के लगभग जो है निफ्टी का एक अच्छा सपोर्ट है। अगर मान लीजिए निफ्टी फिफ्टी 8300 से नीचे आएगी तो फिर नए लेवल्स जो है गिरावट को देखने को मिलेंगे। दोस्तों आज मैं अपने इस वीडियो में आपको एक रेशियो के बारे में बताऊंगा। इस रेशियो को जो महान निवेशक श्रीमान वारेन बफे साहब हैं उनका रेशियो भी बोला जाता है, जिसे हम किसी भी देश के जो मार्केट है वो ओवर वैल्यू है या अंडर वैल्यू है, ये हम पता कर सकते हैं इस रेशियो के द्वारा। इस रेशियो के बोलते हैं उस देश के stock market capitalisation to GDP ratio. यानी जैसे मान लीजिए हमारे देश का जो टोटल जितनी भी कंपनियां हैं उनका टोटल मार्केट कैपिटल, कैपिटल बटा हुआ हमारे देश की जीडीपी इंटू हंड्रेड, तो जो आपको एक परसेंटेज आएगा, अगर वो परसेंटेज मान लीजिए हंड्रेड आ रहा है तो मतलब बराबर है, हमारी जीडीपी के बराबर में चल रही है मार्केट कैपिटलाइजेशन। अगर हंड्रेड से ऊपर है इसका मतलब ओवर वैल्यू है। लेकिन अगर मान लीजिए वही अगर रेशियो अगर पचास से साठ परसेंट के बीच में है तो आप ये मान के चलिए कि अब मार्केट के अंदर निवेश करने का सबसे शानदार मौका है। और वारेन बफे साहब ने तो कई बार जो है ये बताया है अपने इंटरव्यूज में या अपनी जो है जो लेख है उनके अंदर कि वो इस रेशियो का सबसे ज़्यादा यूज करते हैं किसी भी देश की इकोनॉमी में निवेश करने से पहले। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे इसी रेशियो के बारे में। दोस्तों अब इस रेशियो को हम किस प्रकार से निकालते हैं वो देख लेते हैं। देखिए stock market capitalisation to GDP ratio जो है उसका फार्मूला है एसएमसी बटे हुए जीडीपी इंटू हंड्रेड, जिसे एसएमसी का मतलब होता है स्टॉक मार्केट नेट कैपिटलाइजेशन।
और जीडीपी का मतलब है gross domestic product into hundred. उसके बाद में जो आपको रेशियो आएगा वह एक परसेंटेज के रूप में आएगा और उसी परसेंटेज से आप जो है ये पता लगा सकते हैं कि अभी जो है मार्केट ओवर वैल्यू है या फिर अंडर वैल्यू है। अगर मान लीजिए रेशियो 100 के आसपास में है तो आप समझ जाइए कि मार्केट जो है ओवर वैल्यू हो चुका है, अब मार्केट में गिरावट आ सकती है। लेकिन अगर वही रेशियो अगर जितना कम है तो वो ये इशारा करता है कि अब हमें मार्केट में जो है निवेश करना चाहिए। अब देखिए ये रेशियो किस प्रकार से हमारे लिए हेल्पफुल हो सकता है, वही जो है हम आगे की स्लाइड्स में जानते हैं और देखते हैं। दोस्तों अब मैं आपको जो है ये चार्ट दिखा रहा हूँ। ये जो चार्ट है ये market capitalisation to GDP ratio का है, यानी जितनी कंपनियाँ लिस्टेड होती है ट्रेडिंग के अंदर उनका नेट का मार्केट कैपिटल भाग जीडीपी इंटू हंड्रेड, ठीक है, उसका ये रेशियो है 2004 से लेकर अब तक का। आप इसमें देख सकते हैं कि फाइनेंशियल ईयर 8 जो क्लोज हुआ था उसके अंदर ये जो रेशियो था 103% था, यानी इस समय मार्केट जो है 2007-8 के अंदर जो है मार्केट ओवर वैल्यू हो गया था। फिर 2008 के अंदर भयंकर गिरावट आई थी और बिल्कुल शेयर मार्केट जो है बहुत नीचे गिर चुका था। उस समय ये जो रेशियो है वो 55% के ऊपर आ गया था। आप देखिए एफ आई जीरो नाइन के अंदर, तो जब ये 55% के ऊपर आ गया था वहाँ से दे-, देखिए मार्केट वापस से रिकवर हुआ और रिकवर होके अगले ही फाइनेंशियल ईयर में ये 95 पे गया था। तो अगर जिन लोगों ने इस इंडिकेटर को ध्यान में रखकर जब ये है 55% के ऊपर था 2008 में, अगर उस समय निवेश किया तो उनको बहुत शानदार रिटर्न मिला। अब देखिए सीधे आ जाइए आप फाइनेंशियल ईयर 2019 में, ठीक है, तो अभी ये जो है मार्केट जो है 79% जो है ये net market capitalisation to GDP ratio जो है 79% यानी 80% के लगभग है। अब देखिए कोरोना जो प्रभाव आया उसकी वजह से मार्केट के अंदर गिरावट आई और वापस से देखिए ये फाइनेंशियल ईयर 2020 के अंदर जो है ये कंप्लीट पूरा नहीं हुआ था, तब का ये रेशियो जो है लिया हुआ था, मार्च का है ये रेशियो, ठीक है। तो उसके अंदर जो है ये मार्केट कैपिटलाइजेशन जो जीडीपी रेशियो है वो 58% पे आ गया। जो अगर इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो 2008 के जो बराबर जो है उसके ऊपर आ गया है। तो अगर इस इंडिकेटर से हम देखें तो हमें ये एक आइडिया लगता है कि इस समय जो है मार्केट के अंदर हम निवेश कर सकते हैं। अब देखिए अगर इससे कम अगर ये रेशियो आता है तो उसके अंदर निवेश करेंगे तो और भी ज़्यादा प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर देखा जाए कि इससे ज़्यादा जो है गिरावट आने वाले समय में शायद देखने को ना मिले। दोस्तों अब देखिए आप फाइनेंशियल ईयर 2004 के ऊपर आइए एक बार इस चार्ट के अंदर। यहाँ आप देखोगे कि ये जो मार्केट कैपिटलाइजेशन जीडीपी रेशियो है बयालीस परसेंट पे था, उससे अगले साल बावन परसेंट पे था। तो हम ये जो संभावना है उसको भी नहीं टाल सकते कि मार्केट जो है इससे जो है नीचे नहीं गिरेगा, गिर सकता है, लेकिन जो है उसकी संभावना थोड़ी कम है। तो अगर हम देखें कि इस जो 50 परसेंट का जो ये जो रेशियो है इसके ऊपर निवेश करना जो है अच्छा है, या फिर इस लेवल के ऊपर अगर हम निवेश करें तो हमें आने वाले समय में अच्छा रिटर्न मिल सकता है। तो आप जो है इस लेवल के ऊपर जो है निवेश कर सकते हैं। अगर मान लीजिए मार्केट इससे नीचे आता है या ये जो इंडिकेटर है और नीचे आता है तो उसके ऊपर जब आप निवेश करेंगे तो आपको और ज़्यादा अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो अब आप मार्केट के अंदर एक अनुशासित होकर जो है जब जब भयंकर गिरावट आती है उसके अंदर निवेश करते चले जाएं। दोस्तों अब मैं आपको जो है स्टॉक्स बता देता हूं, आप उन स्टॉक्स को वॉच करें और उसकी प्राइस, किस प्राइस पे आपको निवेश करना है वो आप डिसाइड करिए। मेरे हिसाब से जब जब गिरावट आती है तब तब उन स्टॉक्स में आप जो है निवेश करें। मैं बस सबसे पहले बताता हूँ, सबसे पहला स्टॉक है H D F C bank, number दो पे है RelianceIndustries, नंबर तीन पर है TataMotors और इसी का एक दूसरा शेयर भी है टाटा मोटर डीवीआर शेयर, नंबर चार पर है MothersonSumi, नंबर पांच पर है आईसीआईसीआई बैंक, नंबर छह पर है यस बैंक। देखिए यस बैंक के अंदर आप ये ध्यान रखिए, अगर आपको लॉन्ग टर्म में तीन साल के लिए आप निवेश कर सकते हैं तो ये आप इस बैंक में निवेश करें। नंबर सात पर है कोटक महिंद्रा बैंक, नंबर आठ पर है Jammu and Kashmir bank, private sector bank है, ठीक है। तो इसके अंदर भी जो है थोड़ा रिस्की शेयर है, बट यह मल्टीबैगर भी बन सकता है। तो इसके अंदर भी आप निवेश करें जे एंड के बैंक में, तो आप अपनी रिस्क के ऊपर कर सकते हैं। नंबर नौ है स्पाइस जेट, नंबर दस पर है आइडिया वोडाफोन लिमिटेड, ये भी एक रिस्की स्टॉक है बट यह मल्टीबैगर भी बन सकता है। देखिए अगर कंपनी चालू रही तो इस स्टॉक के अंदर बहुत शानदार रिकवरी या तेजी देखने को मिलेगी, लेकिन यह रिस्की स्टॉक है इसलिए इसमें निवेश कम मात्रा में ही करें। अगला है ग्यारह नंबर पे पंजाब नेशनल बैंक, बारह नंबर पर है आईटीसी, तेरह नंबर पर है फार्मा सेक्टर कंपनी सिप्ला, चौदह नंबर पर है BajajFinance, पंद्रह नंबर पे है ओएनजीसी। इसके अलावा आप एक्सिस बैंक को वॉच कर सकते हैं और जो सेल कंपनी है उसको भी वॉच कर सकते हैं, और पावर जो सेक्टर है उसके अंदर अडानी पावर और टाटा पावर, इन स्टॉक्स को भी जो है वॉच कर सकते हैं। और एक और स्टॉक Vakraangi, देखिए अगर मान लीजिए सत्रह रुपये या सत्रह रुपये से लेकर बीस रुपये के ऊपर आप Vakraangi के अंदर निवेश करते हैं तो इसको, इसमें भी आपको अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो आप ये रिस्की है बट इसके अंदर भी आप छोटी क्वांटिटी के अंदर Vakraangi में भी निवेश कर सकते हैं सत्रह रुपये से लेकर बीस रुपये के ऊपर।
दोस्तों, अब हमारा अगला और लास्ट स्टॉक है उज्जीवन फाइनेंस। देखिए, ये स्टॉक एक सौ के रुपये के लगभग ट्रेड कर रहा है। अगर आपको एक सौ बीस रुपये से 140 की रेंज में अगर ये स्टॉक मिलता है तो आप इसको भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। ये भी आने वाले समय में आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। तो दोस्तों, ये थे मेरी ओर से आपको 21 QualityStocks जिनमें आप आने वाले समय में निवेश कर सकते हैं जब जब मार्केट के अंदर गिरावट आती है तब तब। धन्यवाद। दोस्तों, यदि आप मार्केट में निवेश करना चाहते हैं और आपके पास में ट्रेडिंग एवं डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिए गए हैं 5Paisa का और Zerodha का, आपको जिसकी सर्विस अच्छी लगे 5Paisa या Zerodha की, उसमें आप अपना ऑनलाइन अकाउंट इंस्टेंट तुरंत खोल सकते हैं दिए हुए लिंक के ऊपर क्लिक करके। तो अकाउंट ओपन करने के लिए लिंक पर क्लिक करें और अपना अकाउंट ओपन करें। धन्यवाद। दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।
वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम।